प्रदेश सरकार पर निशाना साधा है सहर अध्यक्ष ने प्रदेश के ग्री मंत्री नरुत्त मिश्रा का इस्तीफा मागा है जैन समाज के बुजुर भवल लैल जी की हत्या भारती जनता पार्टी के नेताओं के दारा कर दी गई ग्रह मंत्री नरुत्तम मिश्रा जी जब से ग्रह मंत्री का कार समाले हैं तब से मद्द परदेश के अंदर सामरताइक्ता का सद्वा लगातार भी गड़ रहा है चाहे हुआ खरवान गों, चाहे हुआ नीमा छो, चाहे आजरतलाम हो जब हम सब अपनी मा के गोक से जन्म लेते हैं तब उस बच्चे को यह नहीं मालूम रहता है कि हम किस धर में, किस घर में पैदा हुए हैं जब बच्चा बड़ा होता है, तब उसे मालूम चलता है कि हम इस समाज में, इस घर में पैदा हुए हैं हमारे गुरुवों ने कहा है अल्ला हो अक्बर नूर अपाया, कुदरत के सब बंदे एक नूर ते सब जब जब कौन भले, कौन बंदे हम सब एक नूर के बंदे हैं कोई संकर भगवान जी की पे आस्ता रखता है कोई वाइगरू जी पे आस्ता रखता है कोई अल्ला पे आस्ता रखता है कोई कृष्ण पे आस्ता रखता है सब की आस्ता एक है नाम अलग-अलग हो सकते हैं लेकिन भारती जंता पार्टी के नेताओं ने उन नामों के साथ सब को खड़ा कर दिया, किसी को कह दिया कृष्ण जी के बंसज हैं, तो ये कृष्ण जी के बंसज हैं, किसी को कह दिया ये राम जी के बंसज हैं, तो ये राम जी के बंसज हैं, लेकिन हम सब बनसज हैं अच्छे कारियों के बनसज हैं हम सब बनसज हैं तो हमें अच्छे कारियों को आगे बढ़ाने समाज को जोड़ने का काम करना चाहिए जो हमारे तुलसी बाबा गुनानक देजी रविदाज जी भकसेन नाई जी इन सब ने समाज को जोड़ने का काम क भारती जनता पार्टी के नेता तोड़ने का काम करते हैं और संक्यक समाज भी हमारे बीच के हमारे घर का हमारे परिवार का एक सदस है हम सब कहीं कोई अलग नहीं है भारती जनता पार्टी अलग कर सकती है जाती से जातियों को बाट सकती है धर्म में भेदवाव करा सकती है लेकिन आने वाले समय में इन सब चीजों का जवाब भारती जनता पार्टी को मिलेगा, मेरा तो सिवराज जी से साब कहना है कि ग्रह मंत्री जी का इस्तीफा जिस दिन हो जाएगा, उस दिन मद्द परदेश के अंदर सामपरदाइकता का जो है वाता वरण खत्म हो जाएगा, मिल, हिंदु मुस्लिम सिख इसाई सब एक साथ मिलकर चलने लगेंगे, जैहिन, जैवारत!